हेलो एवरीवन, आज डेट है सेवनटीन ऑफ अक्टूबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहां पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि अराफुरा सी को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था एंजल फॉल को लेकर के, तो एंजल फॉल को अगर हम मैप में व्यू करें, Angel Fall South America continent के नॉर्दर्न पार्ट पर कंट्री लोकेटेड है वेनेजुएला, और वहीं पर चुरुन रिवर पर लोकेटेड है एंजल फॉल। ये जो चुरुन रिवर है वो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रिवर फ्लो करती है, कैरोनी रिवर, उसके एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी के रूप में लोकेटेड है। बात करें एंजल फॉल की, तो एंजल फॉल जो है वो 979 मीटर हाइट के साथ में पूरे वर्ल्ड के टॉलेस्ट वाटरफॉल के रूप में लोकेटेड है। अब यहाँ पर हमने बात कर ली एंजल फॉल की। अब अगर हम डिस्कस करें वेनेजुएला कंट्री को, तो आप सभी को पता है कि नाइनटीन सिक्सटीज़ के टाइम में ओपेक जो ऑर्गेनाइजेशन है वो एस्टेब्लिश हुआ था, और उसी ओपेक ऑर्गेनाइजेशन के फाउंडिंग मेंबर के रूप में लोकेटेड है वेनेजुएला कंट्री। तो आपको ये बताना है कि फाइव कंट्रीज ने मिलकर के ओपेक ऑर्गेनाइजेशन को स्टार्ट किया था, तो एक तो है वेनेजुएला, जो अदर फोर कंट्रीज हैं उनके नेम आप कमेंट बॉक्स में बताओगे, और ये भी आपको बताना है कि वो कौन से कॉन्टिनेंट से बिलोंग करते हैं। तो ये हमने डिस्कस किया एंजल फॉल से रिलेटेड। अब हम डिस्कस कर लेते हैं the Hindu newspaper को। फ्रंट पेज पर अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है प्रेजेंट आज जो है टुडे जो कांग्रेस पार्टी है उनका जो कौन नया प्रेसिडेंट होगा उसको लेकर के इलेक्शन होने वाले हैं। आप सभी को पता है कि टू इंपॉर्टेंट कैंडिडेट यहाँ पर खड़े हैं, एक है मल्लिकार्जुन खड़गे और एक है शशि थरूर। तो यहाँ पर बताया गया है कि लास्ट twenty five twenty four year में अगर हम कंपैरिजन करें तो पहली बार ऐसा कोई कैंडिडेट जो है वो टॉप पोस्ट के लिए यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहा है जो गांधी फैमिली से बिलोंग नहीं करेगा। मतलब एक तरीके से जो फैमिली प्रोसीजर जो चलता आ रहा था उसको रिप्लेस करते हुए एक नए प्रोसीजर को इम्प्लीमेंट करने की यहाँ पर बात बताई गई है। अब इसको इलेक्शन में कौन-कौन पार्टिसिपेट करेंगे वो यहाँ पर बता रखा है, जो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है, आप सभी को पता है हमारे रीजनल एरिया में इंपॉर्टेंट कंट्री चाइना, जिसके साथ में हमारे बॉर्डर एरियाज पर काफ़ी ज़्यादा इशू भी हैं, तो वहाँ पर जो शी जिनपिंग वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं वो अपनी नेक्स्ट टर्म के लिए वहाँ पर अपना जो प्रोसीजर है वो स्टार्ट करने वाले हैं। तो वहाँ पर नेक्स्ट डेकेड में किस तरीके से चाइना का क्या विजन होगा, इसी को लेकर के फोकस करते हुए उन्होंने अपनी बात यहाँ पर रखी है। उन्होंने बोला है कि जिस तरीके से पूरे वर्ल्ड में जो इशू देखने को मिल रहा है, काफ़ी टर्बुलेंस देखने को मिल रहा है, इन सभी को हम टारगेट करते हुए कोशिश करेंगे कि सेल्फ रिलायंस जो है वो हर सेक्टर में अपने ऊपर क्रिएट किया जा सके। इसीलिए उन्होंने अपने इम्पोर्टेंट विजन में बोला है कि वन डेकेड लॉन्ग विजन जो है, इसमें हमारी कंट्री जो है वो इकोनॉमिक और मिलिट्री स्ट्रेंथ जो है उसको बूस्टअप करेगी। साथ ही साथ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी हम अपने आप को सेल्फ रिलायंस जो है वो उसके रूप में एस्टेब्लिश करेंगे। ओके, तो यहाँ पर दो हज़ार पो-, मैं, 2035 के लिए उन्होंने अपना विजन ये बताया है कि हम इकोनॉमिक जो स्ट्रेंथ है उसको इंक्रीज करेंगे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी कैपेबिलिटीज जो है उनको इंक्रीज करेंगे एंड कॉम्प्रिहेंसिव नेशन स्ट्रेंथ जो है इसके ऊपर फोकस किया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर हमारे इंडिया में जो इन्वेस्टमेंट है उसके बारे में बताया गया है कि क्वार्टर टू जो है उसमें इंडिया में जो प्राइवेट प्रोजेक्ट्स हैं उनमें इन्वेस्टमेंट जो है वो बूस्टअप हुआ है। तो यहाँ पर वैल्यूएशन की बात की गई है, वैल्यू में कितना चेंज देखने को मिला है इसके बारे में बता रखा है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में एक तरीके से पॉजिटिव जो है वो रिजल्ट देखने को मिल रहा है। माइनिंग सेक्टर में थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है, इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में भी थोड़ा सा डिक्रीज देखने को मिला है। सर्विसेज एंड यूटिलिटी जो सेक्टर है वहाँ पर जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें एक तरीके से पॉजिटिव जो रिजल्ट है वो देखने को मिला है। इरिगेशन सेक्टर में भी पॉजिटिव रिजल्ट जो है वो देखने को मिला है। और ऑल सेक्टर्स की अगर हम टोटली अगर हम बात करें तो हमारे इंडिया में जो प्रोजेक्ट्स हैं, जो प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट्स हैं, उनकी संख्या में काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है। तो यहाँ पर जुलाई टू सितंबर के बारे में, जुलाई टू सितंबर के जो डाटा है उसके बारे में बता रखा है कि 5.7 लाख करोड़ जो है उसमें हमें हाइक देखने को मिला है। अगर हम 2022-23 के फर्स्ट क्वार्टर से अगर हम कंपैरिजन करें तो उससे हमें 66% तक की हाइक जो है वो यहाँ पर देखने को मिला है। ओके, जो फर्स्ट क्वार्टर था उसमें 20.5% जो है वो एक डिप देखने को मिला था इन्वेस्टमेंट्स में, लेकिन सेकंड क्वार्टर में जो प्रोजेक्ट्स हैं जैसे कि गुजरात में जो वेदांता ग्रुप का जो प्रोजेक्ट्स है, इसके अलावा जो अदर प्रोजेक्ट्स हैं इसकी वजह से जो इन्वेस्टमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। तो देखो पॉजिटिव रिजल्ट है, अगर इन्वेस्टमेंट इंक्रीज़ होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा जब इन्वेस्टमेंट आएगा तो प्रोजेक्ट्स एस्टेब्लिश होंगे, प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश होंगे तो जॉब जो है वो इंक्रीज़ होंगी, जॉब इंक्रीज़ होंगी तो जो भी हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों ही तरीके से हमारी जो है इंडिया की इंक्रीज़ होगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिटोरियल पेज पर, और यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है देखो अभी हमने देखा कि बॉम्बे हाई कोर्ट की जो बेंच है नागपुर, उन्होंने एक इम्पोर्टेंट अपना ऑर्डर पास किया कि जी एन साईं बाबा जो है, जो प्रोफेसर थे डीयू में, और उनको अरेस्ट किया गया था बहुत साल पहले कि उनका एक तरीके से माओइस्ट, जो सीपीआई माओइस्ट जो है उनकी आइडियोलॉजी को वो सपोर्ट करते हैं, लोगों को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करते हैं, तो उनको सपोर्ट करने के बेसिस पर उन प्रोफेसर को और उनके साथ में कुछ लोग और थे, उनको अरेस्ट किया गया था। तो यहाँ पर अभी जो गुज-, बॉम्बे हाई कोर्ट की जो बेंच है उन्होंने यहाँ पर ऑर्डर पास किया गया कि उनको रिलीज़ कर दिया जाए। लेकिन जैसे ही ये रिलीज के ऑर्डर आए, महाराष्ट्र जो गवर्नमेंट है वो सुप्रीम कोर्ट जो है इसको लेकर के चली जाती है और सुप्रीम कोर्ट जो है वो एकदम से इस आर्टिकल में यही बताया गया है कि जो प्रोसीजर है, जो उनको रिलीज़ की जो ऑर्डर थे उसको जस्ट उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर पास करता है कि उनका जो रिलीज़ है वो ना किया जाए। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन किया गया है किसके ऊपर कि इतनी जो अर्जेंसी जो शो की गई है जुडिशरी के इस रिजल्ट में वो काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चनेबल है। इसको लेकर के यहाँ पर जुडिशरी में एक प्रोसीजर हो सकता था और जो भी यहाँ पर बताया गया है कि वो बॉन्ड जो फाइल एक तरीके से साइन कर रहे थे जिसके बेसिस पर टाइम टू टाइम उनको यहाँ पर प्रेजेंट होना था, उन सभी के बेसिस पर एक टाइम के बाद में इस सारा जो प्रोसीजर है वो इम्प्लीमेंट किया जा सकता था और जो भी अर्जेंट और अदर केसेस हैं उनके ऊपर और ज़्यादा फोकस किया जा सकता था। लेकिन ये जो अर्जेंसी यहाँ पर देखने को मिली है उसको लेकर के यहाँ पर क्वेश्चन किए गए हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, देखो यूके में वहाँ की जो नई पीएम बनी है उसके बाद में माना जा रहा था कि वहाँ पर जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया जाएगा। लेकिन अभी यहाँ पर बताया गया है कि देखो यूके की जो नई जो पीएम है उनके सामने बहुत सारी इस तरीके की वहाँ पे जो भी इशू हैं तो उन सभी को अच्छे से टैकल करना और एक अच्छे तरीके से एस्टेब्लिश करना जो है वो काफ़ी बड़ा एक ऑब्जेक्टिव है, काफ़ी बड़ा उनके लिए एक टारगेट है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ पर जो आर्टिकल है वो सिक्सटीन्थ ऑफ अक्टूबर को, यहाँ देखिए वर्ल्ड फूड डे के रूप में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, तो यहाँ पर वर्ल्ड फूड डे से रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट्स रख रखे हैं और इसमें बता रखा है कि हमारे इंडिया में जो भी प्रोजेक्ट हैं वो इस तरीके से होना चाहिए कि कोई भी पर्सन जो है वो एक दिन भी फूड से दूर ना रह पाए, मतलब जो भी बेसिक अमेनिटीज़ जो हैं वो सभी कंप्लीट हो पाए। तो पहले तो यहाँ पर आर्टिकल में कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता रखी हैं कि देखो कोविड की वजह से फूड एंड न्यूट्रिशन जो सिक्योरिटी है उस पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिले हैं। Climate change, spiking food inflation, conflict and inequality, ये सारे इम्पैक्ट जो हैं वो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से क्रिएट हुए हैं। तो प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो 828 मिलियन पीपल जो हैं वो पूरे वर्ल्ड में ऐसे लोग हैं जिनके पास में प्रॉपर खाना नहीं है, मतलब एनफ फूड नहीं है उनके पास में।
और फिफ्टी मिलियन पीपल ऐसे हैं जो सीवियर हंगर को फेस कर रहे हैं। ओके, तो ये कुछ डाटा है। यहाँ पर एक रिपोर्ट के बारे में बताया गया है, हंगर हॉट स्पॉट्स आउटलुक। ये रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है? तो Food and Agriculture Organization of the United Nation and the World Food Programme ये इसको लॉन्च करते हैं। तो इस रिपोर्ट के बारे में आपको पता होना चाहिए कौन लॉन्च करता है। ओके, तो यहाँ पर उन्होंने बताया कि 45 जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पर इमरजेंसी की ज़रूरत है फूड असिस्टेंस को लेकर के, मतलब स्पेसिफिक फोकस किया जाना चाहिए इन 45 कंट्रीज़ में अगर हमें हंगर को एस्केलेट करना है। ओके, तो 16 अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे जो है वो एक तरीके से रिमाइंडर है पूरे वर्ल्ड के लिए कि जो भी वनरेबल पीपल हैं उन्हीं कम्युनिटीज़ के ऊपर हमें फोकस करना चाहिए और सेफ और न्यूट्रिशियस जो फूड है उनकी ईजीली एक्सेसिबिलिटी जो है वो उनके लिए होनी चाहिए। ओके, तो इसमें एसडीजी गोल के बारे में बताया गया है कि जो हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उसमें भी हमारा जो टारगेट टू है उसमें हमने फोकस किया है जीरो हंगर के बारे में। ओके, तो इन सारे टारगेट्स को हम तभी अचीव कर पाएंगे जब टाइम टू टाइम जो भी इशू हैं उनको हम अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। मतलब time to time small small हम टारगेट लें, उनको अचीव करने की कोशिश करें, तभी 2030 तक जो एसडीजी गोल्स हैं उनको हम कंप्लीट कर पाएंगे। ओके, तो यहाँ पर इंडिया के बारे में बताया गया है कि इंडिया जो है उनकी एक इंस्पायरिंग जर्नी रही है जिसमें बेटर प्रोडक्शन और सेल्फ सफिशिएंसी के ऊपर इंडिया ने फोकस किया है और इंडिया जो है वो पूरे वर्ल्ड में one of the largest agriculture product exporter के रूप में सामने आया है। 2021-22 में अगर हम देखें तो इंडिया ने 49.6 बिलियन डॉलर का जो टोटल एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट जो है वो किया है और 20% इंक्रीज यहाँ पर देखने को मिला है 2020-21 से। हालांकि अगर प्रेजेंट टाइम में देखें तो रिसेंट जो क्लाइमेट इशू हैं वो इंडिया में वीट और राइस के प्रोडक्शन को काफ़ी ज़्यादा इसकी वजह से इफेक्ट देखने को मिल रहा है। इसीलिए हमें क्या करना होगा, हमें ऐसी एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर फोकस करना होगा ताकि जाकि वहाँ पर क्लाइमेट अडप्टेशन और रिजिलियंस बिल्डिंग जो है उसके ऊपर फोकस किया जा सके। तो यहाँ पर 2030 तक इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो 1.5 बिलियन तक हो जाएगी। एग्री फूड सिस्टम जो है उसमें हमें सस्टेनेबिलिटी, मतलब इतनी पॉपुलेशन होगी तो हमें एग्रीकल्चर जो प्रोडक्ट्स हैं वो भी बनाए रखने होंगे, तभी जा कर के तो सभी लोगों को हम जो है वो इक्वली जो भी इम्पोर्टेंट फूड है वो अवेलेबल करवा पाएंगे। ओके, तो इस आर्टिकल में बताया गया है कि देखो जैसे जैसे पॉपुलेशन इंक्रीज होगी वैसे वैसे इशू भी इंक्रीज हो सकते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ हमें क्या करना है, हमें फोकस करना है कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स के ऊपर ताकि टाइम के साथ में पॉपुलेशन जब इंक्रीज हो तब भी हम सेल्फ सफिशिएंट के रूप में अपने आप को एस्टेब्लिश कर पाएँ। ओके, तो यहाँ पर बताया गया है कि एफएओ जो है, फूड फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो रेगुलर इंडिया में जैसे crop, livestock, fisheries, food security और मैनेजमेंट, नेचुरल रिसोर्सेज की, इन सभी में एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया है। ओके, वर्ल्ड फूड डे जो है वो एक रिमाइंडर है leave no one behind. Okay, और सभी एक अपॉर्चुनिटी है कि हमने जो भी फोकस किया है, जो भी लर्न किया है, उन सभी को फोकस करते हुए हम सभी कंट्रीज को फूड लेवल पर स्ट्रेंथन करें, ताकि सभी कंट्री जो है वो अपने इसेंशियल न्यूट्रिशन को, मतलब जो भी अपनी पॉपुलेशन है, जो भी अपनी वनरेबल कम्युनिटीज़ है, वहाँ पर फूड से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकें। तो हमारे इंडिया में कैसे अचीव किया गया है, सभी के पास में फूड प्रोवाइड करने की हमने कैसे कोशिश की है। तो देखो इंडिया जो है उन्होंने नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट जो है वो 2013 इसके तहत जो है अपने टारगेट को काफ़ी ज़्यादा इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की है। टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के थ्रू पीएम पोषण स्कीम, जिसको पहले मिड डे मील स्कीम के नाम से जानते थे, इसके अलावा इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज, इन सभी के ऊपर फोकस करते हुए इंडिया जो है उन्होंने अपने टारगेट्स को अचीव किया है और वन बिलियन पीपल जो है उनको, उन तक हमने फूड सेफ्टी जो है वो अच्छे से पहुंचाई है। ओके, तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है वो स्टेट और नेशनल गवर्नमेंट के साथ में काम करता है ताकि जो भी लोग हैं उन तक ईजिली सिस्टम को ईजिली जो है वो एस्टेब्लिश किया जा सके। तो यहाँ पर जो गवर्नमेंट है, सॉरी, यहाँ पर ये तो हमारी गवर्नमेंट के एक रेगुलर इनिशिएटिव रही हैं, लेकिन कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के टाइम में भी अगर हम देखें तो हमारी गवर्नमेंट ने फोकस किया उन लोगों के लिए जो एक्सट्रीम पुअर्टी के क्राइटेरिया में बिलोंग करते हैं। और इसमें क्या कोशिश की गई, गवर्नमेंट ने एक नया इनिशिएटिव चलाया प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, जिसके तहत फाइव किलोग्राम जो है वो हमने ज़्यादा ग्रेन जो है वो प्रोवाइड करने की कोशिश की। तो यहाँ पर राइटर का ये बोलना है कि अभी जी ट्वेंटी ग्रुप की इंडिया जो है वो प्रेसिडेंटशिप इंडिया के पास रहेगी नेक्स्ट वन ईयर के लिए। तो इंडिया को यहाँ पर फोकस किया जाना चाहिए रिजिलियंट एंड इक्विटेबल फ्यूचर के ऊपर, कि सभी के पास में जो फ्यूचर है वो एक तरीके से इक्वल देखने को मिले। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में बताया गया है कि देखो फूड के ऊपर तो हम फोकस कर रहे हैं, साथ ही साथ हमें फोकस करना होगा एनवायरनमेंट के ऊपर भी, ताकि जो भी इशू है उनके ऊपर हम फोकस कर सकें। क्रॉप पैटर्न जो है इस तरीके से होना चाहिए कि उसकी वजह से जो सॉइल डिग्रेडेशन है वो देखने को ना मिले, मतलब जो सॉइल है उसका भी अपग्रेडेशन हो, जो प्रोडक्शन है वो भी अच्छे से हो, और जो पॉपुलेशन है उनको भी ईजिली जो है वो सारे के सारे फूड जो है वो ईजिली मिल पाए। तो यहाँ पर बताया गया है कि जो यूएन है, यूएन जनरल असेंबली, उन्होंने भी 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में डिक्लेयर किया है। तो यहाँ पर बताया गया है कि पूरे वर्ल्ड में अगर हम लीडिंग प्रोड्यूसर की बात करें मिलेट्स के रूप में तो इंडिया का इम्पोर्टेंट रोल है। और टोटल 2020 तक जो टोटल प्रोडक्शन होता है इसमें 41% जो है वो हमारा पार्टिसिपेट देखने को मिलता है इंडिया का।
और यहाँ पर हमारी जो गवर्नमेंट है, नेशनल गवर्नमेंट, उन्होंने भी सब मिशन ऑन न्यूट्री सीरियल्स जो है मिलेट्स के ऊपर, मतलब नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन जो है उसके एक पार्ट के रूप में इसको लॉन्च किया है कि मिलेट्स का ज़्यादा से ज़्यादा हमें प्रोडक्शन करना है। देखो मिलेट्स का प्रोडक्शन होने से क्या होगा, एक तो इसमें वाटर की जो कंज्यूम्स है वो काफ़ी कम देखने को मिलता है। इससे क्या होगा, जो हमारा ग्राउंड वाटर लेवल है वो हमारा बना रहेगा, जो हमारी क्रॉप है उसका अच्छा प्रोडक्शन देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जो हमारी सोइल है उसमें फर्टिलाइजर्स का भी काफ़ी कम यूज़ होता है, तो हम जो हेल्दी एनवायरनमेंट जो है उसको भी एस्टेब्लिश कर पाएंगे। तो यूएन का जो टारगेट है, यूएन ने जो ईयर डिक्लेयर किया है, इसी के बेसिस पर यहाँ पर एक सजेशन दिया गया है कि पूरे वर्ल्ड लेवल पर मिलेट्स का जो प्रोडक्शन है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो सके, उनमें न्यूट्रिशन वैल्यू भी ज़्यादा देखने को मिलती है और भी अदर जो कंजम्पशन है वो कम देखने को मिलता है और जो रिजल्ट है वो भी काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं। तो हमें इनके ऊपर फोकस करना चाहिए और सभी लोगों को एक बेटर लाइफ देने की कोशिश की जानी चाहिए। ओके, तो इन सभी टारगेट्स के ऊपर यहाँ पर फोकस करने की बात रखी गई है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर टेन टेक्स्ट पेज पर। तो यहाँ पर जो आर्टिकल है देखो, understanding the global hunger index. Global hunger index जो है वो अभी पब्लिश की गई 2006 से ईयरली बेसिस पर, एनुअली बेसिस पर इसको पब्लिश किया जाता है। और ये अभी जो पब्लिश हुई उसमें हमारे इंडिया की 121 कंट्रीज़ में 107 रैंक आई है। तो यहाँ पर अगर अगर हम साउथ एशियन कंट्रीज़ की बात करें तो सभी कंट्रीज़ से इंडिया की रैंक लो है, सिर्फ और सिर्फ जो अफगानिस्तान कंट्री है वहाँ पर तो वॉर जैसी जो इशू है वो काफ़ी ज़्यादा लंबे टाइम से देखने को मिल रहे हैं, सिर्फ उसकी रैंक जो है वो इंडिया से बिलो आई है। तो यहाँ पर बताया गया है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है उसको क्यों ये क्वेश्चनेबल इसको रखा गया है। तो हमारी जो ministry of women and child development जो है उन्होंने यहाँ पर बताया है कि ये जो भी ग्लोबल हंगर इंडेक्स है इसमें जो भी डाटा यूज़ किए जाते हैं वो काफ़ी प्रॉब्लमेटिक है। जैसे कि हमने कल भी डिस्कस किया था कि फोर क्राइटेरिया के बेसिस पर ये ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है वो पब्लिश होता है। फोर क्राइटेरिया की अगर हम बात करें, यहाँ देखिए इसमें फर्स्ट है अंडर नरिशमेंट। अंडर नरिशमेंट जो है उसको उसमें मेजर किया जाता है, measure of the proportion of the population facing chronic deficiency of dietary energy intake, मतलब टोटल पॉपुलेशन में कितने लोग जो हैं वो इस तरीके की डेफिशिएंसी फेस कर रहे हैं उनको अंडर नरिशमेंट में काउंट किया जाता है। सेकेंड क्राइटेरिया है child stunting, low height for age, age के अकॉर्डिंग जो हाइट है वो इंक्रीज ना हो अगर बच्चों की। Child wasting, low height for low weight for height, height के अकॉर्डिंग जो वेट है वो काफ़ी कम हो। और चाइल्ड मोर्टेलिटी, पाँच साल से कम के एज के जो बच्चे हैं उनकी डेथ रेट कितनी है। इन सारे चार क्राइटेरिया के बेसिस पर ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है वो पब्लिश की जाती है। तो देखो ये क्राइटेरिया आपको ध्यान में होने चाहिए क्योंकि लास्ट ईयर जो पब्लिश हुई थी ग्लोबल हंगर इंडेक्स उसको लेकर के भी इंडिया ने अपने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की कोशिश की थी, क्वेश्चनिंग करने की कोशिश की थी कि जो डाटा है वो इंडिया के फेवरेबल नहीं है, इंडिया जिस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है उस तरीके से इंडिया को यहाँ पर रिप्रेजेंट नहीं किया गया है। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स न्यूज़ में है, तो इसके क्राइटेरिया। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है, बात ये है कि जो ये under nourishment, child stunting, child wasting, mortality, इसके जो डाटा है वो ये जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में जो डाटा यूज़ किए जाते हैं वो अलग-अलग लेवल पर जो अलग अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन जो है उन्होंने जो डाटा इकट्ठे किए उन्हीं को यहाँ पर ले करके ये जो रिजल्ट है वो पब्लिश किया जाता है। तो यहीं पर इंडिया ने क्वेश्चन किया है कि जैसे जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में जो अंडर नरिशमेंट के ऊपर फोकस किया जाता है उसको डाट उसके डाटा लिए जाते हैं US food and agriculture organisation FAO से, और ये जो एफएओ है वो एस्टिमेशन करता है डाटा का फूड इनसिक्योरिटी एक्सपीरियंस स्केल, मतलब फूड की इनसिक्योरिटी कहाँ पर देखने को मिल रही है उन सभी के ऊपर। और उसमें तीन हज़ार लोगों के एक साइज के बेसिस पर एक सैंपल लिया गया था। तो इसमें इंडिया ने बोला है कि इंडिया के कंट्री की साइज के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो ये तो बहुत ही ज़्यादा कम डाटा है। इसके बेसिस पर आपने डिक्लेयर कर दिया कि इंडिया की जो रिपोर्ट है वो गलत है और इंडिया जो है वहाँ पर तो हंगर जो है वो काफ़ी सीवियर लेवल पर एस्टेब्लिश है। तो इसके लेकर के इंडिया ने क्वेश्चन किया है कि इस तरीके की जो डाटा है आपने डायरेक्टली ग्राउंड लेवल पर कोई रिजल्ट नहीं देखे, आपने किसी और ऑर्गेनाइजेशन के जो डाटा है उनको इनपुट किया और और ऑर्गेनाइजेशन जो है उन्होंने सैंपल सर्वे कितने लोगों पर किया उस पर भी फोकस नहीं किया गया और किस क्राइटेरिया को लेकर के किया गया ये भी फोकस नहीं किया गया, सिर्फ उसके डाटा आपने लिए उनके बेसिस पर आपने इंडिया को रिप्रेजेंट किया। तो ये काफ़ी क्वेश्चनेबल है। यहाँ पर बताया गया है कि कोविड नाइन्टीन के टाइम में देखें तो हमारी जो गवर्नमेंट है उन्होंने काफ़ी अच्छा फोकस किया, जैसे अभी हमने डिस्कस किया था प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, इसी तरीके का इनिशिएटिव रहा। इंडिया ने बहुत ज़्यादा फोकस किया है इस तरीके के इशू को सॉल्व करने के लिए। फिर इस तरीके की जो रिपोर्ट है वो पब्लिश नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर अगर हम बात करें तो इंडिया के आसपास के जो कंट्रीज़ हैं उन सभी की रैंक जो है इंडिया से ज़्यादा है और सिर्फ और सिर्फ अफगानिस्तान की जो रैंक है वो हमसे कम आती है। ओके, तो यहाँ पर एस डी जी गोल टू की बात की गई है कि एस डी जी गोल टू को हम अच्छे से अचीव कर पाएंगे जीरो हंगर बाय ट्वेंटी थर्टी, अगर हम सभी के लिए क्या ले करके आ पाएंगे, जो इक्वली जो भी फूड है उसकी अवेलेबिलिटी हो पाएगी। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है वो इसीलिए बनाया गया है कि ग्लोबल, रीजनल और कंट्री लेवल पर जो हंगर के जो इशू है उनको ट्रैक किया जा सके, ताकि जो एस डी जी गोल्स हैं उसको हम इजीली अचीव कर सकें।
ओके, और ये जो फोर मैट्रिक्स जो हैं वो क्यों अपनाए जाते हैं? वो इसलिए अपनाए जाते हैं कि देखो, अगर हम सबसे पहले अंडर नरिशमेंट की बात करें तो ऑथर्स का ये बोलना है कि इनएडिक्वेट एक्सेस टू फूड जो है उसको मेजर इससे किया जा सकता है और इंटरनेशनल हंगर टारगेट जो है वो एक लीड इंडिकेटर है ये अंडर नरिशमेंट, तो इसके बेसिस पर जो हंगर है उसको हम टारगेट कर सकते हैं। चाइल्ड स्टंटिंग और मोर्टेलिटी की अगर हम बात करें तो चाइल्ड वनरेबिलिटी और टू न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी, क्योंकि स्टंटिंग और मोर्टेलिटी से हमें पता चलेगा कि चाइल्ड एज में कितना जो न्यूट्रिशन है वो बच्चों को मिल पा रहा है, क्योंकि जब न्यूट्रिशन नहीं मिल पाएगा तभी तो हाइट के अकॉर्डिंग वेट नहीं होगा और तभी तो एज के अकॉर्डिंग जो है वो वेट नहीं हो पाएगा, हाइट नहीं हो पाएगी एज के अकॉर्डिंग। ओके, दूसरा अगर हम यहाँ पर बात करें तो चाइल्ड मोर्टेलिटी, चाइल्ड मोर्टेलिटी मतलब पाँच साल से कम बच्चे जो हैं उनकी डेथ, तो डेथ के जो रीजन है उसके ऊपर फोकस करके पता लगाया जा सकता है कि जो हंगर जो इशू है वो कितना देखने को मिल रहा है। इसीलिए यहाँ पर इन चार क्राइटेरिया के ऊपर फोकस किया जाता है, क्योंकि ये एक तरीके से ये जो क्राइटेरिया है वो हंगर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं और जिसके बेसिस पर हंगर जैसे इशू को सॉल्व किया जा सकता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर ट्वेल्व पर, सॉरी पेज नंबर टेन पर ही एक आर्टिकल है। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में जो कॉलेजियम सिस्टम अभी न्यूज़ में है उसके बारे में बताया गया है। तो यहाँ पर बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट का जो कॉलेजियम है इसमें थर्ड जजेस जो केस है उसमें डिक्लेयर किया गया कि सीजीआई प्लस में फोर सीनियर मोस्ट जज जो हैं वो यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन देंगे जजेस की अपॉइंटमेंट को लेकर के और उनके ट्रांसफ़र को लेकर के। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में बताया गया है कि देखो जजेस का जो ट्रांसफ़र है उसको लेकर के जो कॉलेजियम सिस्टम है वो टाइम टू टाइम गवर्नमेंट को लेकर के कुछ अपना अपग्रेडेशन देता रहता है, लेकिन गवर्नमेंट उस पर अपना रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर करने में कुछ टाइम लेती है। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल भी दिया गया है कि टू, सी, टू चीफ जजेस की बात की गई थी ट्रांसफ़र की, लेकिन उनमें से एक का कर दिया जाता है, दूसरा का नहीं किया जाता है। तो इस आर्टिकल में बताया गया है कि जो भी प्रोसीजर है एक नया मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर जो है लाया जाए और जिसके बेसिस पर ये डिक्लेयर किया जाए कि जो भी जजेस का ट्रांसफ़र है, जो भी अपॉइंटमेंट है, उसको लेकर के एक क्राइटेरिया, टाइम क्राइटेरिया जो है होना चाहिए और उसी के बेसिस पर ये जो रिजल्ट है वो निकल करके सामने आए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर ट्वेल्व पर और यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है तो देखो इसमें बताया गया है कि जो मध्य प्रदेश जो स्टेट है वो पूरे इंडिया में पहला ऐसा स्टेट बन गया है जहाँ पर एमबीबीएस कोर्स जो है वो हिंदी मीडियम में स्टार्ट किया गया है। ओके, और ये एक तरीके से हिंदी लैंग्वेज को प्रमोट करना और जो भी स्टूडेंट्स जो हैं जिन्होंने हिंदी लैंग्वेज में अपनी स्टडी कंप्लीट की है वो हायर एजुकेशन में उनका पार्टिसिपेशन ईजीली हो सके, इन सभी के ऊपर फोकस करते हुए ये सारे टारगेट्स जो हैं वो कंप्लीट करने की कोशिश की जा रही है।
यहाँ पर अगर हम बात करें तो इंडिया और रशिया जो है उन्होंने डिस्कशन किया है कि इंडियन आर्मी में जो लाइट बैटल टैंक्स जो है उसकी सप्लाई करने के लिए रशिया जो है वो इंडिया का सपोर्ट करेगा। देखो अगर हम बात करें तो हमारा जो माउंटेनियस रीजन है वहाँ पर हमारे पास में ऐसे लाइट टैंक होने चाहिए ताकि ईजिली हम हमारे माउंटेनियस रीजन में जो हमारी बॉर्डर एरियाज हैं उसको सिक्योर कर सकें। तो यहाँ पर इंडिया ने डिक्लेयर भी किया है कि हम जोरावर एक लाइट बैटल टैंक जो है उसका फॉर्मेशन करेंगे। इन सारे प्रोसीजर में रशिया जो है वो इंडिया की हेल्प करेगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर 14 पर, और यहाँ पर देखो फर्स्ट आर्टिकल है, इसमें एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट में ये बोला गया है कि इंडिया में जो कोल माइंस हैं उनकी संख्या बढ़ाने के ऊपर फोकस किया जा रहा है, बल्कि जो पहले से जो कोल माइंस हैं उसी के ऊपर फोकस किया जा सके क्योंकि उनको भी कम्प्लीटली अभी तक यूज नहीं किया जा सका है। इस रिपोर्ट में ये बोला गया है कि देखो इंडिया में नई नई कोल माइंस बनाने के लिए जो भी हमारे एग्रीकल्चर एरियाज़ हैं या फिर अगर हम बात करें जो फॉरेस्ट एरियाज़ हैं उनको एक तरीके से इसका नुकसान देखने को मिलता है। और स्पेसिफिक ये जो कोल रिजर्व हैं वो ऐसे एरिया में हैं जहाँ पर ट्राइबल लोग रहते हैं, तो उनकी जो भी कम्युनिटीज़ हैं उनको इफेक्ट देखने को मिलता है। तो हमें फोकस करना चाहिए जो भी हमारे रिजर्व हैं उन्हीं के ऊपर, ताकि क्या कर सके हम, जो हमारी अदर लैंड एरिया है उसको सिक्योर किया जा सके। यहाँ पर जो है देखो स्वच्छ भारत मिशन जो है इसमें फोकस किया गया कि जो भी हमारे जो वेस्टेज जो भी घरों से निकलता है उन सभी को प्रॉपर तरीके से हमें इकट्ठा करें और प्रॉपर तरीके से लैंडफिल साइट तक लेकर के जाएं। तो यहाँ पर इस राइट इस आर्टिकल में बोला गया है कि जो लैंडफिल साइट्स हैं उसके रेमेडी के लिए भी हमें अच्छे से काम करना होगा। अगर housing and urban affairs ministry के ऑफिशियल पेज की अगर हम बात करें तो हमारे इंडिया में पूरे कंट्री में 2200 के लगभग साइजेबल लैंडफिल्स हैं। तो इस आर्टिकल में बताया गया है कि इन सारे लैंडफिल साइट्स को हमें क्या करना होगा। जैसे कि फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2021 को हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने एक मिशन लॉन्च किया था कि अगले नेक्स्ट फाइव ईयर में गार्बेज फ्री जो है वो हम सिटीज़ को डेवलप करेंगे। तो हमें क्या करना होगा, जो भी हमारी लैंडफिल साइट्स हैं उनके ऊपर हमें फोकस करना होगा और उनको टाइम टू टाइम कंप्लीट करना होगा, उनको एक रेज्यूनेट स्टेज तक लेकर के जाना होगा ताकि ये जो इशू है वो काफ़ी कम हो सके। क्योंकि इन लैंडफिल साइट्स की वजह से जो आसपास में रहने वाले लोग हैं वहाँ का जो ग्राउंड वाटर लेवल है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पोल्यूशन जो है वो क्रिएट हो गया है, ह्यूमन पॉपुलेशन को भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिल रहा है। तो इनका जो एक रिजल्ट है वो आना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है यहाँ देखिए फॉरेन पेज पर, और यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है तो देखो अभी चाइना के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने एक मीटिंग ऑर्गेनाइज की और उसमें उन्होंने एक इम्पोर्टेंट फोकस करने की कोशिश की उन सारे लोगों के ऊपर जिन्होंने चाइना के अपग्रेडेशन के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट काम किया है। तो यहाँ पर गालवन वैली जो 2020 में जो क्लैश हुआ और उस टाइम में उनके जो कमांडर थे चाइना के, उनको भी यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन दिया गया है। तो एक तरीके से जो गालवान वैली जो इशू था उसमें कंट्री का भी एक तरीके से इन्वॉल्वमेंट था, मतलब सिर्फ बॉर्डर एरिया पर क्लैश देखने को मिला और उसकी वजह से इशू क्रिएट हुआ, ऐसा नहीं देखने को मिल रहा है। इसमें जो कंट्री है चाइना जो है उन गवर्नमेंट लेवल पर भी उनका इन्वॉल्वमेंट देखने को मिल रहा है, तभी जाकर के उनको जो कमांडर चीफ है जो है उनको इस तरीके से फेवरेबल कंडीशन जो है वो कंट्री में प्रोवाइड करवाई जा रही है। ओके, तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके, थैंक यू। आप हमारे जो अदर इनिशिएटिव हैं उनको भी व्यू कर सकते हैं। डेली बेसिस पर जो भी आपके करंट अफेयर्स हैं वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में हम आपको कंप्लीट करवाते हैं, आप उनको भी ज्वाइन कर सकते हैं। हम Mentorship प्रोग्राम जो है उसका सेकेंड बैच हमने स्टार्ट किया है और ये जो सेकेंड बैच है इसमें हम फोकस करेंगे 2023 जो प्रीलिम्स है उसके ऊपर। तो 2023 प्रीलिम्स को अगर आप क्लियर करना चाहते हैं तो हमारे इस Mentorship प्रोग्राम के साथ में जुड़ सकते हैं। इसमें हम आपको डेली बेसिस पर टारगेट प्रोवाइड करेंगे। टारगेट में आपका स्टैटिक प्लस में करंट अफेयर्स दोनों जो है वो कवर करवाया जाएगा। साथ ही साथ में यहाँ पर फोकस किया जाएगा स्टैटिक प्लस में करंट अफेयर्स के साथ में। करंट अफेयर्स में लगभग डेढ़ साल का करंट अफेयर आपका कंप्लीट करवाया जाएगा। स्टैटिक पार्ट में जो भी स्टैंडर्ड बुक्स हैं, जो भी एन सी ई आर टीज़ हैं, वो सब यहाँ पर आपकी कवर करवाई जाएंगी। मतलब डेली बेसिस पर आपको हम टारगेट देंगे कि आज आपको इतना पार्ट कवर करना है, रीड करना है, और फिर इवनिंग में उनके एमसीक्यू जो है वो आपको प्रोवाइड करवाई जाएंगी। मतलब एमसीक्यू प्रैक्टिस जो है वो भी आपकी वहाँ यहाँ पर हो पाएगी, साथ ही साथ में जो आपका स्टैटिक पार्ट है वो भी कंप्लीट होगा। करंट अफेयर जो है वो भी कंप्लीट करवाए जाएंगे। आपको मेंटर प्रोवाइड करवाया जाएगा। मेंटर जो है वो टाइम टू टाइम आपको स्ट्रेटजी और अप्रोच को लेकर के यहाँ पर एक तरीके से जो भी इम्पोर्टेंट स्ट्रेटजी है उसके ऊपर फोकस करेंगे। तो अगर आपको लगता है कि ये Mentorship प्रोग्राम आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी जो वेबसाइट है उस पर Mentorship प्रोग्राम पे जाकर के आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ नवंबर से ये प्रोग्राम स्टार्ट रहेगा। 599 पर मंथ जो है वो इसके चार्जेस रहने वाले हैं। बहुत ही मिनिमम चार्जेस हैं। अगर आप कंपैरिजन करोगे अदर कोचिंग की जो भी फीस है उन सभी से, तो ये जो भी इम्पोर्टेंट फीचर्स हैं वो आपको काफ़ी मिनिमम प्राइजेस में यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाने की कोशिश की जा रही है। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। आ, आप इसको एक बार ज्वाइन कीजिए, आप मैं इंश्योर करती हूँ आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। Okay, thank you.